हेल्थ इंडिया चैनल में आपको स्वागत है। आज हम बनाएँगे करेले की सब्ज़ी। करेले की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो गिलास पानी लिया है और 250 ग्राम करेले लिए हैं। करेले को हम पानी में डालेंगे, इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे और तेज़ आँच पर हम करेलों में एक उफान आने देंगे। ये देखिए, करेलों में एक उफान आ गया है। गैस बंद कर देंगे, करेले को हम ढक कर रख देंगे। करेले की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं, एक कच्चा आम, हरी मिर्च, नमक, हल्दी, पिसा हुआ धनिया, छोंकने के लिए सौंफ, मेथी और जीरा। ये मैंने तीनों चीज़ आधा आधा चम्मच ली है, हींग और ये करेले लिए हैं, मैंने छन्नी में छान लिए हैं। एक कढ़ाई में ये मैंने तेल गरम कर लिया है। यहाँ पर मैंने सरसों का तेल लिया है। इसमें हम जीरा, सौंफ और मेथी डालेंगे, हींग डालेंगे। और छोंक को हम हल्का सा भून लेंगे। ये हमारा छोंक भून गया है। इसमें हम पिसा हुआ धनिया डालेंगे, हल्दी डालेंगे, प्याज, कच्चा आम और हरी मिर्च डालेंगे, करेले डालेंगे, नमक डालेंगे। और सभी चीज़ों को हम मीडियम आंच पर भून लेंगे। इस तरह हम दो तीन मिनट इसे भूनकर करेले की सब्ज़ी को हम तीन चार मिनट के लिए मीडियम आंच पर ढककर रख देंगे। तीन चार मिनट हो गए हैं, सब्ज़ी को हम फिर चेक करेंगे। चमचे से हम सब्ज़ी को अच्छे से घुमा लेंगे और तीन चार मिनट के लिए और हम मीडियम आंच पर इसे ढककर रख देंगे।
तीन चार मिनट हो गए, हम सब्ज़ी को फिर चेक करेंगे। सब्ज़ी को हम चमचे से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। आप जितना भी कुरकुरी सब्ज़ी बनानी चाहें, उसी हिसाब से आप इसे फिर भून लें। जो हम इस तरह से करेले की सब्ज़ी बनाते हैं, यह करेले की सब्ज़ी हमें बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगती और बहुत ही टेस्टी लगती है। ये देखिए, ये हमारे करेले बिल्कुल अच्छे से गल गए हैं। अब दो तीन मिनट हम इसे अच्छे से मीडियम आंच पर भून लेंगे। दस बारह मिनट में ये हमारी सब्ज़ी तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। ये देखिए, ये हमारी करेले की सब्ज़ी तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी। Thank you.